कि अठारा नंबर क्वेस्टन हो गया ने देखे आप आए उनीज से और हाँ एक चीद देखे का नाम भोल जाते हैं कि जो भी नहीं विद्यारते सेनल पे आते हैं या इस वीडियो को देख रहे हैं या जिसके पास ये वीडियो पहुँच पाया है और अगर क्लास अच्छा लग रहा हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि बिना सब्सक्राइब किये हुए आपके पास हर दिन टाइम से वीडियो नहीं पहूंचेगा और अगर सब्सक्राइबалась कर लेते हो तो टाइम से हर दिनापके पास साथ वज़े से लेके 10 बज़े तक लगतार आपके पास वीडियो पाहुचता रहाएका 7 अम नो से दास तीन वो लगातार ऐसे तो छे वज़े से यह स्टार्ट हो जाता है लेकिन वो नाइंध क्लास कर रहा था आपके क्लास करने हैं और रही बात 11 11 अभी हम रोके होगा है ठीक है 11 के लास अभी अपलोड नहीं करना है अब उमीद है कि साथ दुर्गा पूजा के बात ही करेंगे लगतार फिर 11 जोड़ देंगे जैसे अभी टेंथ पे जोड़ दे रहा है उसके पूरा जोड़ देंगे और किसी को दिखाई देने में अगर प्रोब्लम होता होगा और अगर आपके यहां फाइब जी एवेलबल है तो मेरा सजेस्टन यहीं रहेगा कि वीडियो के जो क्वालिटी होता है क्वालिटी आप लोग अच्छे तरह से आता है रिजल्यूशन गठेगा पूरा अधम साफ साफ दिखाई देगा दिखाई देने में कोई प्रोब्लम ने होगा होता होगा कि आप लोग 144 पे यह 307 तीसाट भी ठीक है तिसाट भी ठीक है लेकिन साथ सो बीस पे देखो कि तो बहुत अच्छा दिखाई देगा पूरा अधम ऐसा दोन में हम इस सब चीज़े उतना ध्यान नी देते हैं कि आते हैं अच्छा प्रहा के निकल जाते हैं उन्यस नमबर कि एक वरिद का कि के अंदर तुए एस माइनस वन कॉमा थ्री एस प्लस वन और तिरेजिया दस एक आई है यदि वरिद बिन्दो माइनस तीन कॉमा माइनस एक से होकर जाती है तो एक्स का मान क्यात करें देखो क्वेस्टिन क्या है थोड़ा से जगर पर ध्यान देजाएगा व्रिद का केंद्र स्माल लेते हैं कि यह व्रिद देखो यहां पर फोकस करो जहां पर मेरा हाथ चलता है अगर कोई भी टीचर पढ़ा रहे हों तो हम हमेशा सज्जेस्ट यहीं करते बच्चे को कि य हाथ पर जहां हाथ चल रहा है और दूसरा सुनना चाहेगी क्या बोल रहे हैं यह ने की हाथ पर ध्यान गया ने पूरा स्रेड़ी पून का ध्यान जा रहा हुआ जैसे 99.999999 परसेंट टीचर यही करते हैं कि अपने आपको दिखाते हैं कि यह मैं आपका आकर्षन बढ़े एक इंट्रेक्संस बढ़े और मेरा कहना है कि ध्यान यहां होना चाहिए मैध में खास करके यह पर ध्यान होते यहां हात मेरा चल रहा है एक वृत का केंदर तो केंदर कितना केंदर जो भी हो केंदर देले हैं और हाला कि तिरिज्या दस एक आई है यदि वृत बिन्दू माइनस तीन कॉमा एक से जाती तो माल लोई वाला बिन्दू पी है और सपोर्ट डेट ओ तो तो खेर पते हैं में केंदर पता है कितना तो लिख दोने किंदर हो गया तो एक स माइनस वन कॉमा एगरी भूज में से भूज घटा दो मतलब की 2x-1 2x-1 में से उसको घटा देजिए तो वो जाएगा पलस 3 के होल स्क्वायर वैसे ही 3x-1 में से उसको घटा दो तो उसको घटा दो तो घटाना है ओपी बराबर अंडर रूट भ्यान से देखिएगा कि दू एक्स तो टू एक्स लिखो और तीन में से एक घट गया तो दू के होल स्क्वायर प्लस यहां हम कह सकते हैं कि 3x अप्लस एक एक जोड़ के दू हो जाएगा कि ओपी जो हम लिख रहे हैं यानि ओ से लेके पी तक लिख रहे हैं ओपी है क्या ओपी रेडियस हिंदी में अगर बोलें तो जो ओपी लिख रहे हैं ओधर तिरिजया तो क्वेस्टन में ही दिये आपको ढूंडने एक ज़रुवत है एक वरित का केंदर इतना है और तिरिजया कितना है यहां पर फोकस केजिए तिरिजया कितना है दस तो ओपी जो दिखाए दे रहा है वहां पर प्यों लिखिए हम 10 लिख देते हैं अंडर रूट चाहोति इसको अंडर रूट में ही तोड़ दो या बाद में तोड़ देना कि क्योंकि इधर जो रूट है उसको इधर भेजना पढ़ेगा है है कभी भी इती है कि 1 लश भी कई हो असक्वार इसक्वार हो जाएगा जने पहले του 2x क्या स्कारा 2x क्या स्कार हो गया 4x अस्कार जी फ्लस भी सक्डार तो करो Л descendants अस्कार हो गया 4 स्कार उसकार दंशन शिर फ्लस बी स्कार क्लष स्वाल तो गत्तान द्यू as यहां भी दू यहां भी दू तो गुना होके 8X पलस इधर तोड़ो A स्क्वाइर यानि हो जाएगा 9X स्क्वाइर प्लस B स्क्वाइर यानि 4 अप्लस में 2AB तो 2A यानि 3 है अब 2 यानि 2 है तो 3 दूनी 6 तो यही हो गया अब बोल रहे हैं 2AB यह दोनों गुना करके जितना आ रहा है जैसे 3 दू तीन दूनी 6 हो गया लेकिन सिर्फ 3 दूनी 6 नहीं लिखना है यह तो हो गया AB यह दोनों गुना के 2AB लिखना है तीन दूनी 6 और उसमें 2 गुना कर दो तो 12X अब तो रूट हट आओगे रूट इधर भेजो तो 10 के स्कॉयर हो जाएगा रूट इधर 10 के स्कॉयर हो गया यहां बाचा क्या 4X स्कॉयर 9X स्कॉयर दोनों को जोड़ दो 13X स्कॉयर प्लस 8X 12X दोनों को जोड़ दिजे 20X पलस यहां 4 है यहां भी 4 है 4-4 आठ यह हो गया 13X स्कॉयर प्लस 20X प्लस 8 यह जो 100 है नहीं इसको उधर भेज़ दो तो 100 इधर आके हो जाएगा माइनस में यहां नहीं कुछ तो 0 अब लिखना है 13X स्कॉयर प्लस 20X आठ में से 100 घड़ आ देना माइनस 92 देखो अगर कहीं गलती हो गया होगा तो तो कोई गुझा इसने गलती हो गया तो हो गया अगर हमसे कहीं गलती हो गया तो फिर सुधरने का बड़ी मुश्किल हाला था कि हम सुधर सकते हैं और टो एकस माइनस वण ठेक है टो एकस माइनस उसमें से गटाना था प्लस थी हो गया प्लस थी अपर त्री एकस प्लस में सो गटाना था प्लस बड़ी सही है कि इसको तोड़े एसक्वार प्लस बीसक्वार प्लस टू यह सही है तो वह तो यही रहा है नौचार तेरह स्क्वार बार आठ पीस नौचार तेदा कि चार चाराठ हो गया है ठीक अब इसी को तोड़ना होगा यहां बानवे है और यहां तेरह है बानवे और तेरह एसन से तोड़ो कि घटा के बीस आ जाए तो थोड़ा सा कि हमको सब के ने कंसिडर करके चलना है देखो तेरह गुने बानवे दोनों गुना मत करो तोड़ने तो बानवे और तोड़ों 13 13 तो बामन होता है यानि कि 23 यानि कि 23 और गुने कि तेज़स आँ सब्सक्राइब में ए यहां कि क्या करना इद्यान में रखना है कि हमको करना कि यह भी तो द्यान रखना है कि ह हां क्या कहा रहा है उजरा फोकस करो कि 13 और बानवे गुना किंजित तो गुना हम नहीं किए क्यों 13 और बानवे जब गुना करके हैं फिर तो उसको तोड़ना हिं पूर र propri ओर इसको लिखे 23 और चार को लिखे दूल और इधर लिखे दूग क्यों अरे बात तो बरबरे तेरह है तेरह है तेरह है इसलिए लिखे हैं क्योंकि तेरह दूनी 26 एक तरफ और तेरह दूनी 46 एक तरफ अब ज़रा खुद सोचो कि 26 में से 46 में से 26 घटेगा तो 20 आ जाएगा लाना भी तो 20 है लिखते हैं 13 x square प्लस 46 माइनस 26 माइनस 92 इस एक वर टू जीरो यहां इन दोनों में से common लेलो अब फिर इन दोनों में से common लेलो अगर इन दोनों में से हम common लेते हैं तो हाला कि कुछ खास common ने लेकिन फिर भी common तो लेना पड़ेगा अगर कुछ common ले सकते हैं अगर नहीं कुछ है तो कम से कम x के बारे में सोचो x है x है हाँ x है तो x common ले लेते हैं तो यहां से बचेगा 13 x प्लस 46 पूरा पूरे यहां से पहले तो माइनस सबसे पहले माइनस वाला चिन्हा और 26 और 92 में से दू कौम ले ले लिए अगर सिर्फ दू कौम ले लेते हैं तो इस जगह से 13 बचेगा 13 x और प्लस दू कौम ले हैं तो 46 बच गया इस इकवल टू जीरो जीरो चलो भै सरकल के अंदर हेल गया 13 x प्लस 46 कौम ले लो यहां पहां से 13 जगह से एक्स बचा और माइनस टू इस इकवल टू जीरो यहां से एक्स इकवल टू केतना हो गया माइनस छे आलेस बटा 13 ठीक है एक्स इकवल टू फिर से कितना हो गया तो एक्स के दू वैलो निकला माइनस 46 वटा 13 और दो नो ठीक है यानि अंसर अगर आपको लिखना है क्यूंकि एक्स ही तो पूछ रहा था ने तो क्या करें निगल गया और क्या एक्स कहीं तो मान पूछ रहा था तो एक्स इसा फिक्स नहीं कि यही एक होगा चाहे वो एक होगा हम तो दोनों लिखेंगे दू भी और माइनस 46 वटा 13 आप स्क्रिंस ओट ले लो अप्सक्रिंस 19 के बाद 20 20 के फॉस्ट 20 के पहले नमर क्वेश्ट को तन कह रहा है कि सिद्ध करें की बिंदुएं सिद्ध करें की बिंदुएं 4 कौमा 3 6 कौमा 4 5 कौमा 6 और 3 कौमा 5 एक वर्ग के सिर्ज यहां बात हम बताने चाले हैं अब जो बात हम बताने चाले हैं गांठ बांथ लिजेगा एदम दिमाग खोल के दम दिमाग वे फिट कर लिना जो अभी हम बतलाने वाले है वर्ग और समाना अंतर चत्रफुज एक जैसा लगता है वर्ग और सम्चत्रफुज एक जैसा लगता है क्या होता है वर्ग में इसकी सभी भोजाओं सभी क्यों लिखें डारेक्ट लिखते थे हैं चारो भोजाओं की लंबाई आपस में समान होती है वर्ग किसे कहते हैं तो वह इसा चत्रफुज जिसकी चारो भोजाओं की लंबाई आपस में बराबर होती है सम्चत्रफुज किसे कहते हैं इसमें भी वही बात बोला जाता है जिसके चारो भोजाओं की लंबाई आपस में और समान होती है तो फिर अंतर क्या अंतर देखो यह है कि अगर सम् चत्रभुज की बारे मैं कोई पूछे तो बस इतना ही इनफॉर्मेसन चाहिए कि वैसा चत्रभुज जिसके चारों भुजाओं के लंभाई आपसे बराबर बस इतने इतने ही इन्फॉर्मेशन चाहिए और कुछ भी ने इतने इन्फॉर्मेशन से काम जल जाता है सम चत्रवुच किसे करते हैं तो यहां पूरा गांट बार लेजिए रटा मार रेजिए कि वैसा चत्रवुच जिसके चारब हो जाओं के लंबाई आपस में बराबर होती है तो दोनान में कोई डिफ्रेंस होगाने देखो फिल्एल तो अभीम डिफ्रेंस न ही बतला रहे हम यह समझा रहे हैं कि दोनमें स्टमेश टी क्या है फंचत्रवुच जी वही है वर्ग वही थी थिर भी अंतर के से पता करेंगे तो अंतर नहीं पता करना हैं अपको जब निया हो सकता है हो सकता है कि इसके दोनों विकर्ण दोनों विकर्ण भी आपस में समान हो हो सकता है दोनों विकर्ण भी आपस में समान हो या दोनों विकर्ण आपस में समान नहीं हो मतलब मतलब यह कि जरा आप ध्यान से देखे और जो ग्रीन पेंस से लिखें वो ग्रीन है मतलब वह तो इंपोर्टेंट है कि वैसा चत्रफुज जिसके चारव हो जाएं आपस में बराबर हो तो सम्चत्रफुज बोलेंगे हैं हो सकता है कि इसके समान नहीं हो कि तो क्या सही है समान होगा यह बार बार कर रहें कि इसपे Näने करना है कि विकर्ण समान है तो भी उसको सम्चतरफुज बोलेंगे विकर्ण समान नहीं है तब bench बोलेंगे इसा चत्रफुज जिसके चारों हो जाओं के लिए आपस में बराबर है बाकि जो विकर्ण वाला कहानी है वो इंपोर्टेंट नहीं है सम्चत्रफुज के पहचान के लिए वो इंपोर्टेंट नहीं है इसमें आणिन विकर्न आपको चेक करने कि जरूरत नहीं नहिंए लेकिन किसके लिए सम-चजओ के लिए अब इतना धीले धीले इतना धीले धीले बोल discriminate सिर्फ यह चेक करना और और इसके दोनों विकर्ण की लंबाई भी आपस में समान हूँ अगर दोनों विकर्ण की लंबाई आपस में समान नहीं हुआ मामला गरवड है यह कंडिसंस भी चाहिए जो नीचे लिखें और उपर जो ग्रीन पिंसे लिखें वो तो खैर चाहिए ही चाहिए यह वला तो चाहिए ही चाहिए यह तो फिक्स है यानि अगर आपको वर्ग के बारें बतलाना है तो अदम हंड़ेट परसेंट विकर्ण आपको निकालना होगा दो च्बें मैं सम्हे了 है जिसके चारोभ होजाओं के लंबाह आपसा है बहुत अच्छा बात है यह वही कर्ण हो सकता दोनां बरावर भी होSe यह हो सकता है कि दिवलां डी टू बरावर हो भी कि यह तो यह मैंसक्तक्ोरे है एकी दिवर्णाट इकवल तो बेक इस हाई तो यह मैटर नहीं करता है कि विकर्ण बराबर है याने हम बार-बार जोड़ दे रहें इस बात पर क्यूंकि 90% टीचर कन्फूज रहते हैं 99.9% तो अस्ट्रेंट कन्फूज रहता है कि सम चत्रहुच किसे करते हैं तो डारेक्ट बताता है वैसा चत्रहुच जिसके चारो भुजाक लंबाई आपस में बराबर हो और दोनों विकर्ण की लंबाई आपस में बराबर नहीं हो के बतला दिया यार दोनों विकर्ण की लंबाई आपस में बरावर ने हो और अगर दोनों विकर्ण की लंबाई आपस में बरावर हो गया तो आपके हिसाब से उसम्चतुर भुझने नहीं है सर्काई कि दोनों विकर्ण की लंबाई बरावर हो गया ने तो तो वर्ग हो गया है वर्ग है हम कहते हैं वर्ग है ? लेकिन वह समचतर होुझ सतों। हो जाए वर्ग देखो कि ए ए ए ए ए यहाँ पर मालेज़े डीवन है डीटू तेजा हंड़ेट परसेंट है कि डीवन डीटू बराबर होगा ठीक है कि दोनों विकर्ण बराबर होगा अब एदम पूरा दिमाग में फिट कर लिए तभी आप क्वेस्टन को पूरा अदम किलियर वे में समझ पाईएगा यहीं कंफ्यूजन रहा जाता है कि यानि अगर कहें कि सम्चत्रभुज बता तो बस चारोभ भुजा बतलाना है और अगर कहते वर्ग बतला तो चारोभ भुजा तो निकालना ही है साथे साथ विकर्ण भी निकालना अब जरा इस क्वेस्टन पर फोकस किजिए क्या सिद्ध करें क्या सिद्ध करें कि एक व पर्ग है माल लो कि एह है कि भी है सी है डी है चाहो तो आप सर्यां भी सकते हो ठीक है कि इसे हूं माल लोने ए भी सी डी ए बीसी डीली तो ए कितना है 4,3 बी कितना है 6,4 सी कितना है 5,6 डी कितना है 3,5 अब ए बी बी सी सीडी निकालो पहले ए भी चेक करो A B A B निकालने के लिए formula है under root direct A B निकालना है ने तो 6 में से 4 घटा दो आद डाइरेक्ट घटा ये दो चलो 6 में से 4 घटा के whole square पलस 4 में से 3 घटा दो अगाटा के whole square देखते हैं घटा कर कितना है A B equal to 6 में से 4 घटे का तो 2 लेकिन square के वज़ह से हो गया 4 पलस 4 में से 3 गया देख लेकिन square के वज़ह से 1 कि दोनों को अगर जोड़ दिया जाए तो under root 5 A B निकल गया A B के बाद ज़रा B C चेक करो B C B से C तक निकालना चारे तो 6 में से पहले 5 घटेगा या 5 में से 6 घटेगा कोई फर्क ने पढ़ता उस बाद से 6 में से 5 घटा के whole square मतलब X नियामक में X नियामक घट गया अब Y नियामक में Y नियामक घटा और इसमें focus नहीं करना कि 4 में से ही 6 घटेगा कि फिर 4 में से ही 6 घटा दो कोई फर्क नहीं पढ़ता उससे क्योंकि घटाने में फर्क हो सकता है लेकिन है square है square उसको कोई भेदभाव नहीं करता है 6 में से 5 घटेगा तो एक square कहीं होगा 6 में से 4 घटेगा दूर लेकिन square करोगा तो 4 इन दोनों को जोड़ देना तो रूट अंडर 5 चला कि इतना तो संकेत मिल रहा है कि AB रूट 5 है BC रूट 5 है अगला और संकेत मिलेगा CD ज़रा पहुचते है CD पर CD ज़रा चेक करते है CD केतना होगा अंडर रूट CD निकालना है नहीं है तो 5 में से 3 घट आहरो बाच मेंसे 3 घट गया कि होले स्कॉर नाथ इसे पांच मेंसे 3 घे वह सहीं 6 मेंसे 5 चेए कठ की गट आखे होल स्कॉर अडर ने उम्हें पांच मेंसे 3 तो दूब किन आस्पायर के वर ऐसे चार चे में से पांच क्या थे लेकिन अस्कॉायर के वज़े से दोनों को जोड़ दो सीडी कितना हो गया फिर से रूट फाइव तुझ आने तीसरी वार रूट फाइव मिला और हंड़ेट परसेंट कि चारों चारों रूट फाइव होगा तो तीन में से चार या चार में से तीन मतलब एक नियामक में एक नियामक घटाना है आणाओ चार में से तीन घटा के Люб वॉल अस्वारर है चार में से तीन घट गया तो तीन में से पाश घटा दो अगे गर चार में से घूए तो एक लिकीन सीक्वाइर भी आ कहीं होगा तीन में से 5-2 के वाच ज़에ए कीश्यार होजा एई इन दोनों को जोड़ीया है अगर सम्चत्रभुच कहता थे इतने लिख के छोड़ दयते हैं और कहते कि बिगई बिंदुं सम्चत्रभुच के सुर्स बिंदु हैं साबित हुआ लेकिन सम्चात्र भुजी तक रूखना ने हैं हमको वर्ग के सिर्ज है ऐसा साबित करना तो अब विकर्ण निकालना होगा वर्ग के लिए विकर्ण लेको विकर्ण की लंबाई रूट फाइब होगा यह गारंटी ने क्यों कि विकर्ण की लंबाई आपस में बराबर हो मतलब विकर्ण एसी की लंबाई विकर्ण बीडी की लंबाई के बराबर हो इसके बराबर हो या नहीं हो इसका हम गारंटी ने लेते हैं नहीं होगा परसेंट ही कि नहीं होगा primary तो विकर ना अपसि सकते हैं did a dj a कि दो नो बरावर होना चाहिए पहले C तोands पांस मैं e draw nature और ते में 1-5 और मिटेर में से ठीन हटाएं आ दी यह जिसे सिर्ग एक यह माइनस तीन एकौन तो फल्रॉज चार में से पांक गटा दो त्साल माइनस पर सकी होला स्कॉार कि यीदे दोनों आपस में बर्ापर होना जाए कि अर्वा पांच में से चार गया एक और छे में से तीन गया तो तीन लेकिन अस्कौायर के वजह से नौ इधर इधर भी रूट दस इधर भी रूट दस यूनि विकर्ण भी आपस में बरावर है यानि कह सकते हैं कि दी गई बिंदुएं सॉरी दी गई दिन दुए एक वर्ग के सिर्ज है और ऐसा सावित होता है कि आप जो भी हैसाब मिलेगा सब में इतना ही धैर से अस्थिर से आपको बनाना ए भी निकालना है बी दी निकालना है अगर चारों भुजा बराबर हो गया तो सम्चद अगर कहता तो वहीं तक उरूब जाते हैं है वर्ग अगर कहेगा तो आगे तक हम बढ़ेंगे देखेंगे क्या दोनों विकर्न की लंबाई भी आपस में बराबर है अगर है तो वर्ग है अगर समचा तुरभुज है नहीं है लेकिन वर्ग है दो कि जो इक रहा है कि वर्ग है तो हां वर्ग है अब सम्चत्र पूज के लिए सिर्फ यही कंडिसन्स होता है कि आप चारों भोजा के लंबाई आपस में बरावर करते हैं बस कि विकर्ण फॉलो हो रहा है यह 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 दिस नौट मैटर बिस मतलब को क्या बोलते हैं इन डाजन्ट मैटर यहां तू मैटर ने करता है मार कर यार दूसरा कि बीस के दुसरा सेम चिजवा फिर से रिपीट हुआ था महू बहू वही क्वेसा है कि यह को बीस के पहला बताएं बीस के दुसरा तम हो वही क्वेस्टन रिपीट हुआ है से थोड़ा सा नंबर चेंज हो गया है टाइप वही है कि क्वेस्टन ने तम उसी तरह से लिखा लें सिधे करें कि बिंदुए एक कॉमा साथ चार कॉमा दू माइनस वन कॉमा माइनस वन और माइनस चार कॉमा माइनस चार एक वर्ग के तो अभी तो हम पूरा समझा दिए पूरा कॉंसेप्ट अभी हम किलियर करते हैं आपका उम्मीद करते हैं आप से यह वाला बन जाएगा आप खुद से बना लिजाए अब देखो हम आउनलाइन तो है नहीं है असलब लाइव तो हम आपको फिलाल देखने रहे हैं कि एक काम करते हैं कुछ वैसे भी अस्ट्रेंट होते हैं जिनको नहीं समझ में आया होगा है तो तना तुने थोड़ा जल्दी वाजिम बताते हैं थोड़ा जल्दी कि एक एक निया मख लिख देना एक कॉमा साथ बी लिख देना चार कॉमा दू सी लिख देना माइनस वन वन और डी लिख देना माइनस चार कॉमा माइनस चार A B निकालने ना direct A B A B निकालना आएने A B direct, 4 में से 3 गया मतलब 4 में से 1 गया 3 लेकिन एस्क्वार direct नौ लिखो 7 में से 2 गया 5 लेकिन एस्क्वार लिखो 25 अदोनों के जोड़ दो तो root under 34 20 जड़ा निकालना 20 20 निकालना तो चार में एक जोड़ देंगे तो 5 लेकिन अस्क्वाइर लिखो 25 प्लस दू में एक जोड़ देंगे उजूट विन करेगा तो 3 हो जाएगा 3 के ओल अस्क्वाइर 9 दोनों को जोड़ देंगे तो रूट अंडर 34 CD निकालो CD तो एक में से 4 तो पहले से माइने से तो पलस हो जाएगा इन्हें 4 में से माइनस 1 घठ गया तो 3 अस्क्वाइर हो जाएगा 9 यहाँ एक में से इसको घठ How is this possible How is this possible कुछ मिस्टेक हो गया हम से पलस 4 हो गया माइनस 4 ने यहाँ पर पलस 4 होगा तुझे इसे नहीं 4 में से घठ आईएगा माइनस 1 तो पलस हो जाएगा यह ने के 25 फिसर रूट अंडर 34 फिर D यह निकालो यह AD निकालो AD इसे लेके D तक तो एक में से 4 घठ गया मतलब कि बोलोने कि 5 हो गया 5 के स्कर पचीस 7 में से 4 घठ गया size 3 तीनो फिल पर नो देख़ो इतना जल्दी कि उस्ते उन बतात हिए कि मिवादर जाए नोट वए कर नहीं परवी कर बीडी ज़्र वबल्स घठ निकालन नहीं पहला हो गाएग सरफOY स्कॉर्ण चॉड़ साथ बिदी निकालो निसे लेकर दिधी तर चार में चार घट गया चाब में जैसे इसाइज और रभाट हो जाएगा और एक स्कॉर्ण सबस्ट है अधर ब्रूट दो एक वर्ग के सिर्स बिंदू, फोड़ा जल्दी था इसलिए क्यूंकि हम कॉंसे पूरा क्लियर कर चुके थे इस बार तो इसलिए बता दिये हैं कि कुछ वैसे विद्ध्यारती होते हैं जिन से एक बार मैंने समझ में आता है दुबारा हम बता दिये लेकिन थोड़ा जल्दी बता दिये कि अदुआ है तो नहीं जाओ रख़श में अचलता है दो झालकारी उां आता है झालकार की बता है तो जाओ़ा है दो में आता हैं आता हैं तो नहीं हम आता है। कि अब इस के तिसरा नंबर कुस्टन अच्छा 20 की तिसरा ने है ने डिरेक्ट एकीस है एक एक इस नंबर कुस्टन सिद्ध करें की बिंदु है त्री कॉमा टो सिस कॉमा थ्री सेवन कॉमा सिक्स और फॉर कॉमा फाइफ एक समाना अंतर चत्रभुज के सिर्स है क्या यहां आयत भी है दो को फिर से वही सब्जिक्ट करेंगे जो भी पीछे किये थे जैसे वर्ग और सम्चत्रभुज में समझाएं ने वेश्टन यहीं एक वर समझ रों धुंडैंगे लह यजा भी तो भी है योग यह आयत है है हो हो और इसी तरह से होता है एक कि येल है ये वी है तो बी है लेकिन इसको बोला जाता है समाना अंतर चतुर्भू जो ऐसे क्यों देखो म३ungsलिय्मह क्या ये ने समाना अंतरचतर पहले देखते ले देखो इसा तैसा क्या लिख रहे हैं आमने सामने एक भोजाएं बराबर आमने सामने की Bhojayaं बराबर और हुए ये भोजाओं के लमभा ही बराबर हूँ यही बात उधर लिखाता कियामने सामने कि भोजाएं आपस में बराबर हूँ और समारांतर चत्रोज के लिए यही कंडिशन फॉल्फिल है बस इतना ही चाहिए अगर समारांतर चत्रोज के बारे में कहता है तो इतना ही लिखना है कि आपने सामने कि भोजाएं आपस में बराबर हैं कि दोनों विकर्ण बरावर हो या ना हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता यहां लिख देते हैं कि विकर कि उभी यह उने दोनों दोनों विकर आपस में कि बरावर हो या कि नहीं यह मैटर नहीं करता यह बात मैटर नहीं करता है तोनों विकर्ण Çu firm बराबर है याने इससे कोई फार्वार ने पड़ताWS ओ भी सकता है जैसे संच चत्रभुज में था कि वर्ग और संच त्रभुज जिरा करने मांक पर जोड डालें क्या बोले थे वर्ग में बोले थे कि वैसा च्त्रभुज इसके सभी कि वोज आपके बराबर को ओस्जा करें वे वहीं बहुत, था हम वह्ए ब decía क्वह सम्चेत, इ于 बोले थे लेकिन उस में बोले थे कि दोनों विखरन वह्य हो सकता है, नहीं भी हो सकता है, लेकिन आयत में दम गश्टाइड Falun की लंबाई आपस में बराबर हो और इंपॉर्टेंट है मतलब इंपॉर्टेंट इस परपस से है कि यह कंपल सरी है कंपल सरी मने जरूरी मजबूरी है अगर एस नहीं हुआ आप आयत में कह सकते इसको है हुए ऐसके दमने विकरन कि लंबाई आपस में बराबर हो समानांतर चत्रवज में ये बात जरूरीन है कि दोनों विकर्ण के लंबाई आपस में बरावर हों समानांतर चत्रवज में भी होता है कि आमने सामने एक भोजाओं के लंबाई आपस में बरावर हो आयत में भी यही बात है कि आमने सामने धोजाओं की लंबाई आपस में बरावर हों लेकिन फिर भी दोनों में माइनर सा डिफ्रेंस है आयत के लिए विकर्ण चेक करना होता है और समाना अंतर चत्रपुज के बारे में जो भी थी गरो A, B, C, D, A, 3,2, B, 6,3, C, 7,6, D, 4,5 पहले तो सभी भोजाओं के लंबाई चेक केजिए A, B, एक्जाम में आप डिटेल से लिखेएगा यहां तो बहुत जल्दिवाजे में लिखने का परियास केजिएगा यह भी निकालना है तो छे में से तीन घाटा के अस्क्वार कर दो छे में से तीन घाटाएगा तो तीन होगा एक से नियामक में एक से नियामक घाटा तो तीन लेकिन अस्क्वार चलो घाटाएगे तो छे माइनस तीन के होल स्क्वार अपलस यहां तीन में से दू घाटा के होल स्क्वार तीन माइनस दू के होल स्क्वार देखते हैं कितना तो छे में से तीन गया तो तीन लेकिन स्क्वायर के वजह से डार एक नौलिग हो तीन में से दू गया तेक लेकिन स्क्वायर तो खैरिये कहीं हो जाएगा दोनों को ऑगर जोड़ देते तो अंडर उठ वह गया 10 ये भी निकल गया अब ज़राब BC चेक करो BC देखते हैं BC कितना होगा BC चेक करना है तो 7 में से 6 घटा दो whole square plus वहाँ 6 है, 6 में से 3 घटा दो घटा के whole square साथ में से अगर 6 घट भी गया तो एक के square एक है 6 में से 3 घट गया 3 लेकिन square लिखेंगे तो 9 9 और एक दोनों को जोड़ दो तो root अंडर 10 BC निकल गया, अब ज़राब CD चेक करें CD CD निकालना, C से लेकि D तक तो साथ में से 4 घटा मतलब घटा दो, X नियामक में X नियामक घटाना तो अंडर root में साथ में से 4 घटा के whole square वैसे ही Y नियामक 6 में से 5 घटा दो के whole square साथ में से 4 गया 3 आप, 3 के whole square आप, 6 में से 5 गया तो एक square root अंडर हो गया 10 कर देट, क्यादी यह जो भी बोलो AD चार में से 3 घटा देज़े प्लस 5 में से 2 घट गया यह जात और बहुते बड़ा बवाल आने वाला है बवंडर उठने वाला आपके लिए आप कहेगा रित तेरी तो बते विन के थाप गलती करती है 4 में से 3 के square यह कहीं 5 में से 2 गया तो 9 अधनों जोड़ दियो रूट अंटर दस इतो और बड़ा बवाला जाएगा आपके लाइफ में आपके जिनके में कि कोची हो गया क्योंकि नॉर्माली आप लोग यह सब पढ़े हैं या नहीं पढ़े हमको नहीं मालूम है कि समारांतर चत्रबूज के जो डिफिनेशन है वो क्या बोले थे हम कि आमने सामने एक भूजाएं भुजाओं की लंबाई आपस में बराबर हो आमने सामने एक भुजाओं की लंबाई आपस में बराबर हो जड़ा गवर से देखो गया एवी रूट दस इसके सामने भी रूट दस तो इस दोनों तो आपस में बराबर हो गया बी-सी, रूट-दस, नीचे भी रूट-दस, यी दोनों भी बरावर हो गया, अब तुए जाप अनरगल जवाब दोगे, हाँ इता चारों बरावर हो गया, अरे यार हो गया तो हम क्या करें इसमें, जिसे हमने आपसे अगर कोई बोले कि चारों बरावर हो गया, तो ठीक है ह बोलना है यहने बतलाना कि सभी बराबर हो गया उठो हो गया जो पूछ रहा है इस क्वेस्ट्न में जो कह रहा है कि समानांतर चतुर्भोज तो आप इसके हिसाब से ने चलिए इसके हिसाब से जैसे अगर कोई पूछे कि हम अपनी बारेम करते हैं तुम लोग के बारेम हम हम लड़का है कि नहीं है तो आप मजाक नहीं लेना कोई सिरियसली बोल रहे हैं तो आप ही नहीं बोलेगा उत्व अच्छे सर है अरे अच्छे सर है उसको रहने देजिए मेरा नाम अक्छे सर है चलो अक्छे कुमार है अ ने लड़का हम से जितना पूछा जा रहा है मतलब मेरे लिए बारे में वो है सचाई है कि हैं टीचर है तो दो-tीन दो-tीन पोस्ट हम ही को तुम दे दिये हो यह तुम अपने ही समल है तुम भी तुम बिद्यार्थी हो लड़का भी हो और भी तुम्हारा कोई खास नाम होगा तो समांतर चत्रफुज के कंडिशन से फॉल्फिल कर रहा बस कि उसका फॉल्फिल करने का कंडिशन है कि यामने सामने कि देना चाहिए कि दी गई बिंदुएं कि समांतर चत्रफुज के कि सिर्ष है रहा बात है कि क्या यह एक आयत है तो उसके लिए कंडिशन से कि आपको विकर्म चेक करना पड़ेगा पहले विकर्म एसी और फिर विकर्म यह वहला चेक करो बीड़ी देखते हैं विकर्म जराए एसी और विकर्म बीड़ी कितना आता है विकर्म चेक करते हैं तीन में से साथ घटाना यह साथ में से तीन घटाना है होल असक्वार है छे में से दू घटा के होल असक्वार है इधर बीड़ी चेक करो तो छे में से चार घटा दो पाँच में से तीन कि यह तीन में से पांच घटाना था यह साथ में से तीन गया तो चार लेकिन आस्क्वार के वज़ा से सोला आओ वेखने से की दोगतार फिर से सोल्ड इधर देखते हैं चैसे लोगए थो थे 2 होगा जानद Ted इद में आयत नहीं है क्योंकि आयत के लिए जो कंडिसेंस थे वह फुल्फिल नहीं सिर्फ समानांतर चत्रवोस से ही आप काम चला लिजे कि जो बेंदुएं दी गई है वो समानांतर चत्रवोस है आयत नहीं कर सकते है आयत के लिए जो कंडिसन्स होता है उसको यह फुल्फिल नहीं कर पा रहा हुआ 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 अ हुआ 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 अब कंछूशा हुआ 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 operatingा घ्रानिंग시 22 वही चेज फैसर रिपीट हुआ सिद्ध करें की बिंदु है 6.8 3,7 माइनस टो काउमा माइनस टो और एक काउमा माइनस एक एक समानतर चतुरवोज के सिर्ज है यहां तो यह भी ने चेक करना है कि आयत है या नहीं है सिर्फ यह बतलाना है कि समानतर चत्रवोज के सिर्ज है A, B, C, D A, 6,8 B, 3,7 सिर्फ माइनस टो काउमा माइनस टो डी एक काउमा माइनस एक समानतर चत्रवोज के सिर्ज है तो A, B, थोड़ा जल्दी निकालेंगे इस वार A, B जल्दी क्या, बहुत जल्दी निकालेंगे इस पीछे तो बताईए चुगे 6 में से 3 घटा दो 6 में से 3 घटे का तो 3 लेकिन स्क्वाइर करने के वज़ा से डारेक 9 प्लस 8 में से 7 गया तो 1 लेकिन स्क्वाइर करते हैं तो सिर्फ एक दोनों को जोड़ दियें तो रूट अंटा 10 A, B, निकल गया ज़रा B, C, चेक करते हैं 3 में से 2 घटा कैसे घटा हैं उतो पहले से माइनस हैं तो ठीक है 3 में से उदू जोड़ दो तो 3 में 2 जोड़ देंगे तो 5 हो जाएगा और 5 के स्क्वाइर 25 फिर साथ में उदू फिर नहीं घटेगा क्योंकि पलस हो जाएगा तो साथ और दू नौ यह स्क्वाइर की हैं तो 181 दोनों को जोड़ देजिए तो अंडर रूट 6, 8, 2, 10 106 CD देखे CD कहीं से भी कहीं घटाई है कोई दिक्कत ने है CD एक स्नियामक कौन है एक और एक स्नियामक में एक स्नियामक घटाना है तो घटा दो एक में से दू घटा देजिए वो माइनस टू है तो एक में घटा दी है उसको जैसे ही घटाएंगे ने वो पलस टू हो जाएगा प्लस टू के होला स्क्वाइ प्लस अब बोलेंगे माइनस से पेस उसको घटा दो तो माइनस एक है और घटा रहे हैं प्लस टू के होल असको है देखते हैं कितना हो गया इस बार ऐसे क्यों लिख दीए क्योंकि पलस माइनस था थोड़ा सा कन्फूजन हो जाता आपको लिख दीए तीन के स्कूर नौ अई तो यह कहीं होगे रूट अंडर दस देखें जब आप इसकी लंबाई निकाल रहे हैं तो रूट अंडर दस आया था और इधर भी रूट अंडर दस आया लेकिन सामने वहला जो निकला रूट अंडर स्कूर यहीं पांच के स्कूर पचीस है फ्लस है आठ में से घटा तो तो आठ में से घटे का क्या हो तो पलस हो जाएगा नहीं नौ नौ के स्कूर एक आसी फिर से जोड़ें तेक सोचे बस इसके आगे नहीं बढ़ना दी गई बिंदुएं अब विकर्म चेक करने के जरूरत नहीं है कि समानांतर चत्रभुज का जो कंडिसन होता है कि आमने सामने एक भोज आए आपस में बराबर चारो बरापर नहीं हुआ नहीं हुआ जो कंडिसन से उसको फुल्फिल कर रहा है तो दी गई बिंदुएं आप समानतर चत्रभुज के सिर्ष है क्या आपको यही तो साबित करना था विदेश्टे के सिर्ष है और हैं समाना उंतर चत्रभुज के सिर्ष संधेला हो गया ने लाइट हूं करना होगा कि अंधेला हो गया था इस लाट रावन करती है कि देखो वो जो अंधेरा होता है और डीम लाइट रहता है हमको इसा लगता है कि कंसंट्रेट करने के लिए माइंड कंसंट्रेट वो सबसे अच्छा लाइट है जब आप पढ़ते हो तो एक अस्टडी लैंप रखते हो और अगर नहीं रखते हो तो रख लो अस्टडी लैंप ज्यादा अच्छा है क्योंकि आपका ध्यान सिर्फ वहीं पर फोकस होगा क्यों रखा जाता हुरा घर में बल्ब जला कि क्यों नहीं पढ़ा जाता है को बेपर लाइट जलार जब moss पढ़ेए तो उससे उतना कंसंट्रेट ने होता है माइंड जितना लांस्टडी याणी आपके आँग में जाता है वहां से इन्ट आपके आपके आँख यानिया आख में जो भी जाता है वह सर्फ किताब कौपी पे जो लिखा ःट अच्छा सब्द बस वही सामने वाला जो ओ cities सब बेड बेड नहीं जाता है इसलिए सटडी लेंप रखा जाता है पढ़ते वक्त और अच्छा रहेगा कि अगर आपके हां स्टडी लेंप हो और नहीं है तो कोई दिकतने इसा थोड़ी लेंप से फोकस गलवाता नहीं है लेकिन कम हो जाता जैसे अरजुन सह जब पूछे थे कि बताव आरजुनध समको क्या दिखाए देता तो तो आपका फोकस भी उसी तरह आपको सब्चित दिखाए देगा तो फोकस कैसे कंसेंट्रेट करें वो मेरा काम होता है इसलिए हम लाइट को जान बूज कर दिम कर देते हैं लेकिन अगर रात हो जाता है क्या करें मजबूरण कि लाइट होन करना पड़ता है कि अगरे लोगों ने कहा लाइट लाइट लगा दो यह लाइट कर रहा तो लेकिन जो कंसंट्रेशन क्योंकि अप इतना सारा दिन हो गया अब तो अच्छा कासा वीडियो भी मेरे चैनल पर है अब तो अच्छा कासा वीडियो मेरे चैनल पर है अब तो बोलेंगे तो अब तो आप हमको सुनोगे शुरू में कोई ने सुनता था सुरू में हर लाइट ने है साउंड एब क्या रही क्या बखवास कर रहा है अब तो सुन सकते हैं अब तो बिस्वास है कि हमें पढ़ा सकते हैं अब तो बिस्वास हो गया है स्टार्टिंग में किसी को विश्वात भी नहीं था कि यह क्या में पढ़ाएगा लाइट है इसके पास नहीं साउंड है अस्मार्ट पॉर्ड पर है तो देखिए आप लोग भी जानते हैं कि अभी फिलाल मेरे हिसाब से साथ वर्ल्ड का वर्ल्ड का इंजिनियरिंग और अग्मी बनने वाला यूट्पर आप लोग भी जानतें नाम क्यों ले अदरिए हम मानते हैं कि वैसा ही का समब्हीं मेरा आप उसी तरह का कास नाम हो तो वो भी इसी तरह के बोर्ट से चमके हैं वो भी कभी आ स्मार्ट पोर्ट पे नहीं पढ़ायाते हैं चुकि अभी हजारों मिलियंस में बिलियंस में पताने ट्रिलियंस में उनके पास संपति होगा उसके पास होगा तो बोर्ड में अटने करता है आपके दिमाग में अटना चाहिए ठीक है यह सचाहिए है आप लोग बोर्ड के वज़ा से 70% बोर्ड के वज़ा से भाग जाते हो गलत है तेज नमपर अच्छा तेज एक आयत का सिर से देखो क्वेस्टन आपको देते हैं सिद्ध करें की क्वेस्टन दे दे रहें कम से कम चार कॉम आठ जिरो कॉमा दू तीन कॉमा जिरो और साथ कॉमा छे एक आयत के सिर्ज है तेज नमपर क्वेस्टन क्वेस्टन नमपर चोबिस दर्साएं की बिंद में A इडेंटिकल विद वन जीरो B आइडेंटिकल विद 5,3 C आइडेंटिकल विद 2,7 और D आइडेंटिकल विद माइनस दू कॉमा चार एक सम्चा तर्भुच के सिर्ज है यह दोनों क्वेस्टन आपके लिए होंबख रहा है होंबख रहा और बतलानी ज़रूत ने हैं कि यह अंसर आएगा वह अंसर आने के बात ही ने इसमें इसमें तो साबित करना है तो आप साबित कर लेजेगा बना लेजेगा क्योंकि हम पूरा कॉंसेट आपको समझा दी है आयत वला भी समझा दी है और सम्च तुर्वज वला भी समझा दी है अगर तुम ध्यान से इस वीडियो को देखे हो तो पक्का बन जाएगा तो यह दोनों आपके लिए होंबख में क्लास बंद ने हो रहा है भागना ने क्ल पार है ने जाने रही अभी चलेगा एक घंटा होगी फिर भी छलेगा या फिर आगे अगला बना दे हम चलो एक घंटा हो गया कि जो माहराथन क्लास हम बना एक घंटे का क्लास हो गया इसे तो 23-24 आपके लिए और पका बिस्वास है आपके उपर की आप बना ले जागा इसमें कोई डाउट नहीं तो पचीस है पचीस पी होई चीज है फिर भी अगर आपको डाउट लग रहा तो पचीस में बता देंगे पचीच हब इस और अगले वीडियो में इस एक्सरसाइज को खतम कर बते हैं जो कि अभी जस्ट मिलेगा जैसे ही खतम करोगे देखो के प्लेडिस्ट में दुस्रा वीडियो चालो रहेगा उसको देखी लिए चाहिए इसको कल के लिए मत छोड़ो क्योंकि कल तो सेक्षन फॉर्मला स्टार्ट हो जाएगा अब कल छोड़ोगे इसके लिए तो फिस सेक्षन फॉर्मला पर्सों देखो मतलब वैसे ही आगे चलते हैं और रिवीजन के लिए भी तो टाइम चाहिए इसलिए आज ही देख लेजेगा तीनो इसको खतम करके